आखिर क्यों 2015 तक भैरव घाटी फॉरेस्ट चेक पोस्ट से आगे किसी भी आम आदमी के लिए जाना मना था? आखिर क्यों सेना ने यहाँ से आगे के सभी गांव खाली करवा लिए थे? उन गांवों में रहने वाले लोग आखिर कहाँ चले गए? जानेंगे सब इस वीडियो में। तो बेसिकली यह वीडियो Nelong Valley के बारे में है। अगर आप uttarkashi से आगे harsil या गंगोत्री घूमने के लिए आ रहे हैं तो आप यहाँ घूमने आ सकते हैं। गंगोत्री धाम से लगभग 10 किलोमीटर पहले लंका पुल आता है, जहाँ गरतांग गली स्थित है, जिसकी वीडियो मैं बना चुका हूँ और लिंक डिस्क्रिप्शन में है। लंका पुल के पास ही भैरव घाटी फॉरेस्ट चेक पॉइंट है। यहीं से Nelong Valley के लिए रास्ता जाता है और इस चेक पोस्ट से Nelong Valley की दूरी मात्र 22 किलोमीटर है। अब ये 22 किलोमीटर का सफ़र जो है ये बहुत ही अमेजिंग है, क्योंकि इस 22 किलोमीटर के सफ़र के दौरान आप लाहौल spiti, ladhak जैसे टेरेन को यानी कि कोल्ड डेजर्ट माउंटेन को एंजॉय करेंगे। दरअसल गंगोत्री तक आप जो पहाड़ देखते हो वो ज़्यादातर बर्फ़ से या वनों से ढके हुए दिखाई देते हैं, लेकिन Nelong Valley में आपको ये येलो कलर के बेयर माउंटेन दिखाई देंगे। मतलब ये है कि सिर्फ 22 किलोमीटर का सफ़र तय करके आप uttrakhand में एक नए तरह के टेरेन का आनंद ले सकते हैं। लेकिन यहाँ आने के लिए आपको परमिट की ज़रूरत होगी, जो कि एसडीएम ऑफिस uttarkashi से बनता है। इसका प्रोसीजर थोड़ा लंबा है और उबाऊ है। 2 से 3 दिन का समय इसमें लग जाता है, लेकिन आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। मैंने डिस्क्रिप्शन में मोबाइल नंबर दिया है, जिस पर कांटेक्ट करके आपको हेल्प मिल जाएगी। उन्नीस सौ बासठ इंडो चाइना वार से पहले इस फॉरेस्ट चेक पोस्ट से आगे अनेक गांव थे, जिनमें मुख्यतः जड और भोटिया जनजाति के लोग रहा करते थे। यहाँ के मुख्य गांव नेलोंग और जादूंग थे। यहाँ के लोग गर्मियों में थोड़ी बहुत खेती करते और भेड़ों का पालन किया करते थे। उन्नीस सौ बासठ इंडो चाइना वार के बाद इन लोगों को इंडियन आर्मी ने यहाँ से हटाकर harsil के पास भेज दिया, जहाँ आज बागोरी गांव है, और बहुत से लोग uttarkashi के आसपास रहने लगे। अब 2015 में गवर्नमेंट ने टूरिस्ट को परमिट के साथ Nelong Valley तक आने के लिए स्वीकृति दे दी है।
Nelong Valley से तिब्बत बॉर्डर सिर्फ 45 किलोमीटर रह जाता है। आप यहाँ पर रात को नहीं ठहर सकते। सर्दियों में बहुत ज़्यादा बर्फ़ के कारण यहाँ आना मना होता है। जून से अक्टूबर आप यहाँ आ सकते हैं। गर्म कपड़े साथ लाएं, क्योंकि गर्मियों में भी यहाँ का तापमान पाँच डिग्री से दस डिग्री ही रहता है। और साथ ही साथ अपने साथ पानी की थर्मस बोतल भी लेकर जाएं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो जो थी Nelong Valley के बारे में। ये वीडियो आपको कैसी लगी लाइक कमेंट ज़रूर करें और चैनल को शेयर भी करें। इससे अगली वीडियो मैं इसी के आसपास किसी जगह की लेकर आऊँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आप वह वीडियो भी देख सकें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।